अस्सलाम दोस्तों, जितने भी T twenty world cup squad announce हुए हैं सब बड़ी टीमों को उठा के देख लें, जैसे ऑस्ट्रेलिया, उनके पास दो reserve cricketers हैं, इंडिया की मिसाल लें, उनके पास चार reserve cricketers हैं, श्रीलंका के पास चार reserve cricketers हैं, बांग्लादेश के पास दो reserve cricketers हैं, न्यूजीलैंड के पास एक reserve क्रिकेटर है, जबकि जनूबी अफ्रीका के पास दो reserve cricketers हैं। तो ये वो टीमें हैं जिन्होंने अपनी पंद्रह रुकनी स्क्वाड के साथ reserve cricketers जरूर शामिल किए हैं। उसकी वजह यह है कि खुदा ना खास्ता अगर कोई इंजर्ड हो जाता है तो कम से कम स्क्वाड के साथ एक, दो, तीन, चार प्लेयर ऐसे जरूर हों जिनको आप रिप्लेस कर सके। उनमें स्पिनर भी शामिल होते हैं, फास्ट बॉलर, एक बैटर, एक कॉम्बो बना के रखा जाता है कि खुदा ना खास्ता कोई इंजरी हो जाए, जो कि हो भी सकती है, तो रिप्लेसमेंट के लिए आपके पास क्रिकेटर्स बिल्कुल आपके रूम में ही हो और आप उनको उठाकर अपने स्क्वाड में डाल दें ताकि वो यूज टू भी हो एनवायरनमेंट के और सब चीजें चलें। मगर पाकिस्तान, पाकिस्तान टीम जो पंद्रह रुकनी स्क्वाड announce हुआ World cup का, उसमें एक भी reserve cricketer शामिल नहीं है। वो क्यों नहीं है उसके ऊपर हम आज का ये व्लॉग कर रहे हैं और कौन कौन सी टीमें हैं जिन्होंने reserve cricketer announce नहीं किए हैं। फॉर एग्जांपल यूनाइटेड स्टेट है, यानी अमेरिका की अपनी टीम है, उन्होंने भी रिजर्व announce किए हैं, मतलब वो अपने देश में खेल रही है, उन्होंने भी रिजर्व announce किए हैं। वेस्ट इंडीज ने रिजर्व announce नहीं किए हैं क्योंकि वो सारे मैचेस वहीं पे खेल रहे हैं और अगर उनको जरूरत होगी तो वो अपना किसी को भी बुला के कर सकते हैं। मगर इंग्लैंड ने भी announce नहीं किए हैं, आयरलैंड ने भी नहीं किए और पाकिस्तान ने भी नहीं किए। ये खास बात है कि ये तीन कंट्री हैं जिन्होंने announce नहीं किए, मतलब क्या ये गलती पे हैं या इनका प्लान क्या है। अब पाकिस्तान का क्या प्लान है वो मैं आपको बताऊंगा और ये आपको समझ में आएगा कि शायद इंग्लैंड और आयरलैंड भी उसी चीज पे ही रह रहे हैं, बट अगेन ये जस्टिफाई शायद नहीं है। मेरी जाती राय ये है कि पाकिस्तान को भी रिजर्व announce कर लेने चाहिए थे और वो ट्रैवलिंग रिजर्व होते, लाइक वो जाते टीम के साथ रहते, अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसा हो जाता तो कम से कम जो प्लेयर टीम में शामिल होगा वो थोड़ा सा मेंटली तौर पर और थोड़ा सा एनवायरनमेंट के साथ भी एडजस्ट रहता। अगरचे पाकिस्तान बहुत जिगजैग क्रिकेट खेल रहा है, पहले डैलस जाना है, फिर न्यूयॉर्क खेलना है, फिर फ्लोरिडा खेलना है, फिर वेस्ट इंडीज जाना है, बट फिर भी मुझे लगता है कि reserve cricketer announce हो जाने चाहिए थे। बट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड या टीम मैनेजमेंट या सिलेक्शन कमेटी की सोच क्या है, वो ये सोच रही हैं कि पाकिस्तान को जो भी क्रिकेटर चाहिए, फॉर एग्जांपल पंद्रह रुकनी स्क्वाड announce हो चुका है, बट इनको फॉर एग्जांपल खुदा ना खास्ता अगर किसी की इंजरी हो जाती है, कोई फास्ट बॉलर चाहिए, तो यहाँ पर हसन अली और आमिर जमाल जो है वो इंग्लिश कंडीशन में ऑलरेडी काउंटी क्रिकेट खेल रहे हैं, तो एडजस्टमेंट हो जाएगी, कोई मसला नहीं है। यहाँ से पाँच छह घंटे की फ्लाइट है तो बुलाएंगे और सीधा वो अमेरिका, अमेरिका या फिर वेस्ट इंडीज भी डायरेक्ट यहाँ से फ्लाइट जाती है, यहाँ से अमेरिका भी आती है, तो जरूरत नहीं है पास रखने की और उन पर पैसे खर्च करने की, उनको टी डी देने की और साथ टीम में रखने की। तो बेहतर है कि बस ठीक है, बगैर इसके ही गुजारा कर लें, अगर कोई जरूरत पड़ गई तो इधर से उठा लेंगे। ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सोच रहा है। इन शॉर्ट किसी अगर स्पिन ऑलराउंडर की जरूरत पड़ी तो उसामा मीर भी इंग्लैंड के अंदर है। तो पाकिस्तान का प्लान ये है कि हमारे पास तीन चार क्रिकेटर हमारे यहाँ पे खेल रहे हैं, उनके वीजे अमेरिका के लगे हुए हैं और अगर आ, कोई इंजरी हो जाती है या कोई जरूरत पड़ जाती है तो ठीक है, फिर बुला लेंगे यहाँ से इंग्लैंड से। तब तक वो क्रिकेट भी खेल रहे हैं तो क्या जरूरत है उनको रिजर्व के तौर पर शामिल रखने की कि वो अपनी क्रिकेट भी ना खेल पाए और फिर एज ए रिजर्व बस टीम के साथ रहें। तो सोच ये है एक्चुअल में, इसलिए उन्होंने रिजर्व announce नहीं किए हैं। बट एक सवाल कि दो जो क्रिकेटर पाकिस्तान ने टीम में शामिल नहीं किए सत्रह रुकनी स्क्वाड में, उसमें इरफान नियाजी हैं जो नहीं शामिल हैं और ये मुझे लगता है कि थोड़ा शायद शायद पाकिस्तान यहाँ पे कर चुका है कि मिडिल ऑर्डर में पाकिस्तान के पास ऑप्शन सिर्फ इफ्तिखार अहमद है, आजम खान है, फ़खर ज़मान आप कह लें फोर्थ नंबर के ऊपर आते हैं। तो इन ऑप्शंस में मतलब सलमान आगा भी ड्रॉप किए हैं, तो दो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज ही ड्रॉप किए हैं। अगर खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता अगर कोई मिडिल ऑर्डर में प्रॉब्लम हो जाता है तो एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी कि पाकिस्तान जो पंद्रह रुकनी स्क्वाड के अंदर ही कोई क्रिकेटर है तो उसको ही एडजस्ट करे। लाइक फिर मजबूरन होगा कि आप फिर साइम को या जो भी कोई एक ओपनर आपने ड्रॉप किया होगा उसको टीम में शामिल करें और फिर उस्मान नीचे आकर वो बल्लेबाजी करें, जो कि एक मेक शिफ्ट अरेंजमेंट होगी, बेस्ट अरेंजमेंट शायद नहीं होगी। तो यहाँ पे है कि पाकिस्तान ने अगर आप टीम उठा के देखें, फ़खर ज़मान, babar azam, रिजवान, साइम अयूब, उस्मान खान, ये आ, मतलब कुल मिला के पांच जो हैं वो ओपनर बनते हैं पाकिस्तान टीम के साथ, जिसमें मतलब समझ लें कि babar azam वन डाउन करेंगे, फिर फ़खर ज़मान आ जाएंगे। तो अगर कहीं शिफ्ट की ज़रूरत थी तो आप किसी ओपनर को शायद रख देना चाहिए था और किसी मिडिल ऑर्डर को एड ऑन कर लेना चाहिए, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में खुदा ना खास्ता अगर कोई इंजरी हो जाती है तो फिर आपके पास ऑप्शन नहीं होगी। हाँ, ये ज़रूर है ऑप्शन कि आप फिर यूं करेंगे कि आप शादाब खान को खिला लेंगे as an as a middle order बल्लेबाज, शायद इसलिए आपने सलमान आगा को और इरफान नियाज़ी को ड्रॉप कर दिया, या फिर आपके पास ऑप्शन ये होगी कि हम किसी ओपनर को एड ऑन कर लेंगे साथ में, यानी पांच ओपनर फिर ग्यारह की टीम में खेलेंगे। तो ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा शायद ये एक प्रॉब्लम रहेगा पाकिस्तान टीम के अगर खुदा ना खास्ता कोई इंजरी हुई, वो भी इन केस के अगर इंजरी हुई। और दूसरा एक खास बात के पाकिस्तान के पंद्रह रुकनी स्क्वाड में सिर्फ आठ वो क्रिकेटर शामिल हैं जो 2022 टी ट्वेंटी world cup का फाइनल खेले हैं। पाकिस्तान ने आज पूरा रिकॉर्ड डाटा दिया है जो पीसीबी की तरफ से प्रेस रिलीज आई है कि हमने भाई तीन world cup के फाइनल खेले, इसमें 2007, 2009, 2022 शामिल है। अगरचे 2009 जब यूनुस खान कप्तान थे पाकिस्तान World cup जीता था। उसके अलावा 2010, 2012 वो world cup है जिसके पाकिस्तान सेमीफाइनल भी खेला। एक और World cup मैं मिस कर रहा हूँ, उसको भी पाकिस्तान सेमीफाइनल खेला हुआ है। तो ये कुल मिला के पाकिस्तान तीन World cup के सेमीफाइनल खेला हुआ है, तीन World cup के फाइनल खेला हुआ है, एक World cup जीता हुआ है। तो पाकिस्तान का टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड अच्छा है, मतलब of course Pakistan team T twenty में एक बड़ी टीम मानी जाती है। बट पॉइंट is कि पाकिस्तान का रिजर्व में क्रिकेटर को ना शामिल करना क्या ठीक फैसला है या नहीं, आप अपनी राय कमेंट के सूरत में जरूर बताइएगा। जो रीजन थी जो मुझे मालूम पड़ी वो मैंने आपको बता दी कि टीम मैनेजमेंट एक्चुअल में ये सोच रही है कि अगर जरूरत पड़ी तो इत्थों बुला लांगे इंग्लैंड तो कोई गल नहीं, कोई रोला नहीं, ना रखने की जरूरत ही कोई नहीं। आपकी इस पर क्या राय है अपने राय कमेंट की सूरत में जरूर बताइएगा। मिलते हैं तब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।